Hello friends, welcome and welcome back to my channel traditional stylish Priyanka. आज की वीडियो जो मीशो साड़ी हॉल पे होने वाली है, आप सभी की फेवरेट वीडियो मैं आपके लिए लेके आ गई हूँ। इसमें से मैक्सिमम साड़ियाँ आपके रिक्वेस्ट पे होने वाली है, तो आज की वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है कि कौन सी साड़ी आपको खरीदनी चाहिए, किसमें अपने पैसे नहीं इन्वेस्ट करने चाहिए, किस साड़ी की लेंथ कितनी है, क्वालिटी कैसी है, कितने हाइट तक को आने वाली है, सब कुछ डिटेल में बताने वाले, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। और आज का जो कलेक्शन है फेस्टिवल स्पेशल ही मैंने रखा है। मैंने ऐसी ही साड़ियाँ पिक की हैं जो आप फेस्टिवल में, पार्टी फंक्शन में कैरी कर सकते हैं। अफोर्डेबल प्राइस में आज का कलेक्शन होने वाला है। आज का मेरा जितनी भी साड़ी मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ एट हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ के अंदर होने वाली है, तो सुपर डुपर अफोर्डेबल प्राइस में होने वाला है। दिवाली आने वाली है, उसके बाद छठ पूजा है और भी फेस्टिवल लाइनअप ही है, तो आप जिसमें चाहें उसमें पहन सकते हैं। उसके बाद वेडिंग फंक्शंस आने वाले हैं, तो उसमें भी आप किसी न किसी ओकेजन पर इन साड़ियों को कैरी कर सकते हैं। चलिए बहुत ही ज़्यादा बातें ना करते हुए फटाफट से अपना वीडियो शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के कलेक्शन में मैं आपके लिए क्या लेके आई हूँ। तो अभी तक मैंने इन सारी साड़ियों को ओपन नहीं किया है, आपके सामने ही अनबॉक्सिंग करने वाली हूँ और आपका अपना फर्स्ट इंप्रेशन मैं अपना देने वाली हूँ कि हाँ ये साड़ी मुझे कैसी लग रही है, पूरा फुल डिटेल में बताऊँगी। तो बाकी चीज़ों को साइड में रख देते हैं और फर्स्ट जो साड़ी है मैं उसे सबसे पहले ओपन कर लेती हूँ। ये है इसका पार्सल, चलिए इसे ओपन कर लेते हैं। और मीशो का जब भी हम पार्सल खोलते हैं आप सभी जानते होंगे, सबसे पहले मैं यही बोलती हूँ कि बस जो ऑर्डर किया है वो आए, उसके बाद हम क्वालिटी के बारे में बात करेंगे। तो मैंने जो ऑर्डर किया है मैं यहाँ पिक्चर साइड में लगा दूंगी और वही मुझे रिसीव हुआ। अब देखते हैं कि कैसी है साड़ी। तो फटाफट से इसका ऊपर का भी प्लास्टिक मैं ओपन करती हूँ। काफ़ी अच्छे से पैक है। वाह, पन्नी में तो काफ़ी धुंधली सी थी तो उतना अच्छा कलर नहीं निकल के आ रहा था। अब देखिए इसका फर्स्ट लुक देखिए कितना प्यारा कलर है, कितना खूबसूरत वाला ग्रीन एंड येलो का कॉम्बिनेशन इन्होंने दिया, मस्टर्ड येलो कलर का कॉम्बिनेशन है। और इस पे जो इन्होंने ब्रांड लिखी सिल्क लैंड ब्रांड का है ये, इस पे पूरी टैगिंग करके आए हुआ है। मीशो से मैक्सिमम साड़ियों में टैग नहीं लगा रहता, इसीलिए मैंने इसे मेंशन किया। और हमेशा की तरह सबसे पहले मैं आपको आंचल दिखाने वाली हूँ। तो शुरू करेंगे इसके आंचल पोर्शन से। सबसे पहले ये बटर पेपर निकाल देते हैं इसमें से, और ये है इसका बहुत ही खूबसूरत सा आंचल। Mustard yellow and green colour का कॉम्बिनेशन काफ़ी अच्छा कॉम्बिनेशन निकल के आया है। आप देख सकते हैं इसका आंचल कितना अच्छा विविंग का काम है, पूरा फुल विविंग का काम आपको मिलने वाला है। और साड़ी के लास्ट में आपको इस तरह से टेसल्स वाली डिटेलिंग मिलने वाली, जो कि इसके आंचल को और भी बहुत खूबसूरत बनाते हैं, बहुत ही प्रिटी लगता है ये। और इस तरह से पूरा इस पर विविंग का काम है, बहुत ही प्यारा बनारसी सिल्क पैटर्न पे आपको ये वर्क मिलने वाला है। इसका जो फैब्रिक है सिल्क का ही फैब्रिक है, बहुत ही सॉफ्ट है, ट्रांसपेरेंट वाला फैब्रिक है, तो आप समझ सकते हैं कि लाइट वेटेड फैब्रिक है। और इस तरह से पूरी साड़ी में आपको ये जाल वर्क मिलने वाला है। ऊपर के साइड का बॉर्डर देख सकते हैं फ्रेंड्स, इस तरह से है। उसके बाद ये पूरा आपको फ्लावर प्रिंटिंग वाली जो है जाल वर्क की डिटेलिंग मिलती है, जो कि बहुत बहुत ही खूबसूरत लग रही है। मैं आपको इसका बैक भी दिखाती हूँ। बैक में देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से इसमें विविंग का काम किया गया है। बैक इसका इस तरह से है और नीचे के साइड में आपको काफ़ी ब्रॉड सा बॉर्डर मिल जाता है। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, इसका बॉर्डर देखिए इस तरह से काफ़ी ब्रॉड सा इसमें इन्होंने बॉर्डर बनाया है। बॉर्डर बहुत ही खूबसूरत लग रहा है, पूरा मीनाकारी जैसा काम निकल के आया है, तो बहुत ही खूबसूरत सा बॉर्डर इसमें निकल के आया हुआ है। पूरी साड़ी फ्रेंड ऐसी ही है, पूरी साड़ी में आपको इसी तरह से आपको ये बॉर्डर डिटेलिंग मिलती है। सिर्फ वन फोर्थ पोर्शन आपको ये ग्रीन कलर मिलने वाला है। उसके बाद से फिर से आपको मस्टर्ड येलो कलर की साड़ी मिलने वाली। तो कलर कंट्रास्ट बिल्कुल बहुत ही अच्छा रखा गया, बिल्कुल डिजाइनर लुक है, ऐसा नहीं सिर्फ एक ही कलर में पूरी साड़ी है। इसके बाद आपको ये मस्टर्ड येलो कलर मिलता है, जिसपे सेल्फ वीविंग का काम है, आप खुद देख सकते हैं। बहुत ही लाइट वेटेड है, एकदम सॉफ्ट सा मटेरियल है। जैसे यहाँ पे आपको मीनाकारी जैसा काम मिल रहा था डबल बिनाई का, उसके बाद पूरी साड़ी आपको येलो कलर में मिलेगी। सेल्फ गोल्डन कलर का ही वीविंग का काम है। मैं आपको इसको भी पीछे से दिखाती हूँ कि कैसा दिख रहा है। इस तरह से इस पर वीविंग का काम किया गया है और इसी तरह से आपको बॉर्डर मिल जाता है। नीचे के साइड में वही ब्रॉड वाला बॉर्डर है, इस तरह से है। तो जहाँ फ्रंट में नीचे के साइड में प्लीट्स बनाते हैं ना, वहाँ पे पूरा आपको येलो कलर आने वाला है। साड़ी में जब मैं ट्राई ऑन करके आपको दिखाऊंगी तो इसका लुक आपको क्लियर हो जाएगा। देखने में साड़ी की बात की जाए तो बहुत ही खूबसूरत लग रही है, क्वालिटी भी बहुत ही अच्छी है, साड़ी की लेंथ भी अच्छी लग रही है। देखते हैं इसकी चौड़ान इन्होंने कितनी रखी है, वो तो मैं पहनने के बाद ही आपको बताऊंगी कि इसकी चौड़ान इन्होंने कितनी रखी है और कितने हाइट तक को आने वाली है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ तक आपको वीविंग का काम मिल जाता है। उसके बाद से जो है इतना दूर कपड़ा इन्होंने प्लेन रखा है, जो कि अंदर की तरफ टकिन हो जाता है और ग्रीन कलर का आपको इसमें ब्लाउज मिल जाता है। इस तरह से एकदम डार्क ग्रीन कलर का ब्लाउज मिलता है, जिसपे इस तरह से बॉर्डर वाली डिटेलिंग इन्होंने बनाई हुई है। इस तरह से ये पूरा, और ब्लाउज का जो फैब्रिक है इन्होंने एक मीटर का कपड़ा दिया हुआ है, तो आराम से आपका इसमें ब्लाउज बन जाएगा। और साड़ी की लेंथ इन्होंने काफ़ी अच्छी रखी है और इस साड़ी की जो प्राइस है एट हंड्रेड फोर्टी या एट हंड्रेड थर्टी फोर रुपीज़ है। और आज के हॉल में सबसे महंगी साड़ी यही है, लेकिन प्राइस के अकॉर्डिंग साड़ी बहुत ही खूबसूरत लगती है। चलिए फटाफट से ट्राई ऑन करते हैं और उसी में बताती हूँ कि कैसी लग रही है।
गाइज आप देख सकते हैं पहनने के बाद इसका लुक कैसा आ रहा है, मुझे कमेंट डाउन ज़रूर करिएगा। मुझे ये साड़ी बहुत बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगी है पहनने के बाद, मतलब वो कहते हैं ना जस्ट वाव लुक आ रहा है, बहुत ही खूबसूरत लुक आ रहा है और बहुत ही प्यारी साड़ी लग रही है। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स इसका आंचल, इसके आगे की जो प्लीट्स बन रही हैं, पैटर्न मतलब एकदम डिज़ाइनर लुक की साड़ी आपको मिलने वाली है, वो भी इतने कम प्राइस में, सिर्फ आठ सौ रुपये समथिंग इसकी प्राइस है। और आज से तो मीशो पे सेल भी स्टार्ट है, आप एक बार ज़रूर चेकआउट करिएगा। I hope कि आपको इससे भी कम प्राइस में ये साड़ी मिलने वाली है। बहुत ही प्रिटी साड़ी है साड़ी की लेंथ बहुत ही अच्छी है, साड़ी की जो चौड़ान है फाइव फीट सिक्स इंच वाले विथ हील कैरी कर सकते हैं एकदम आराम से। तो फाइव फीट सेवन इंच वाले जो है ज़रा ज़रा टक इन कर लेंगे फ्लैट के साथ। बहुत ही प्यारी साड़ी अगर आपको पसंद आती है तो विदाउट सेकेंड थॉट आप इसे परचेज़ कर लीजिए, क्योंकि ये बहुत ही जल्दी ये सारी चीज़ें आउट ऑफ स्टॉक हो जाती हैं। बहुत ही प्यारी साड़ी है, बहुत ही खूबसूरत है, बहुत ही प्यारा। पीछे की साइड में बिल्कुल ज़रा सा प्लेन है, आप देख सकते हैं, वो बिल्कुल भी नज़र नहीं आएगा, बहुत ही ज़रा सा नज़र आएगा। मेरी तरफ से हाईली हाईली रिकमेंडेड पीस है, बहुत ही प्यारी साड़ी है।
फ्रेंड्स अब बात करते हैं नेक्स्ट पार्सल की। चलिए इसे भी ओपन करते हैं, देखते हैं इसमें मैंने क्या ऑर्डर किया था। और फ्रेंड्स मैंने जो ऑर्डर किया था मुझे वही मिला है। मैं पिक्चर यहाँ साइड में लगा दूंगी कि मैंने क्या ऑर्डर किया था। और इसे मैंने लहरिया पैटर्न में ऑर्डर किया है। लहरिया एक ऐसा पैटर्न है फ्रेंड जो कि कभी भी आउट ऑफ फैशन नहीं होता है। फेस्टिवल में बहुत ही प्यारा लगता है, ट्रेंडिंग लगता है, एकदम ट्रेडिशनल सा लुक आता है। तो चलिए इसकी पन्नी मैं निकाल देती हूँ। अब देखिए फ्रेंड्स, ये है इसका फर्स्ट लुक, ये है ब्लाउज़ है इसका और ये है साड़ी। शुरू करेंगे हम इसके आंचल पोर्शन से। पूरा लहरिया पैटर्न मिलने वाला है। बॉर्डर की डिटेलिंग है। बॉर्डर में ना आपको एम्ब्रॉयडरी का वर्क मिल जाता है, गोटा पट्टी का वर्क है, रेशम के धागे से एम्ब्रॉयडरी है, सीक्वेंस की एम्ब्रॉयडरी है, जरी की एम्ब्रॉयडरी मैं आपको पास से दिखाती हूँ। बहुत ही ब्रॉड बॉर्डर नहीं, फिर भी बहुत ही खूबसूरत एकदम फिनिशिंग वाला बॉर्डर बनाया गया। आप देखिए फ्रेंड, ऊपर के साइड में आपको गोटा पट्टी दिख जाएगी, बीच में सीक्वेंस लगे, जरी लगे, रेड एंड येलो कलर के रेशम के धागे का वर्क है, सीक्वेंस का वर्क है। बहुत ही प्यारा सा इस पे ये बॉर्डर जो बनाया गया है इसका काम बहुत ही प्यारा लग रहा है। और पूरी साड़ी आपको ये लहरिया प्रिंट में मिलने वाली, ग्रीन, येलो, रानी, रेड, इस तरह से कलर कॉम्बिनेशन है। बहुत ही प्यारी लगने वाली है, मुझे लगता है पहनने के बाद बहुत ही खूबसूरत लगेगी। और इसका जो फैब्रिक एकदम सॉफ्ट, एकदम मक्खन वाला फैब्रिक है, जॉर्जेट का फैब्रिक इन्होंने दिया हुआ है। और ये बॉर्डर की डिटेलिंग आपको ऊपर एंड नीचे दोनों साइड में ये बॉर्डर की डिटेलिंग मिल जाती है। इस तरह से इस पर पूरा बॉर्डर, पूरी साड़ी में सेम यही लहरिया पैटर्न आपको सीक्वेंस मिलता है, ग्रीन, येलो, पिंक, रानी, इस तरह से पूरा सीक्वेंस है। और नीचे की साइड में आपको ये बॉर्डर की डिटेलिंग मिल जाती है। साड़ी की लेंथ ठीक लग रही है, पहन देखते हैं पहनने के बाद कितने हाइट तक के लोगों को आती है। और सिर्फ इतना दूर इन्होंने बॉर्डर नहीं दिया। आप देखिए फ्रेंड्स, यहाँ तक ही आपको बॉर्डर की डिटेलिंग मिलती है, बस इतना दूर कपड़ा इन्होंने बॉर्डर नहीं लगाया, ये आपका अंदर की तरफ टकिन हो जाएगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। चलिए देखते हैं पहनने के बाद इसका लुक कैसा आता है। वैसे अगर इस साड़ी की बात की जाए तो क्वालिटी काफ़ी अच्छी लग रही है, एम्ब्रॉयडरी भी बहुत ही प्यारी है और मतलब फैब्रिक भी बहुत ही अच्छा है। इसकी जो प्राइस है सेवन हंड्रेड समथिंग इसकी प्राइस है। प्राइस के अकॉर्डिंग ये साड़ी मुझे अच्छी लगी, क्वालिटी अच्छी है। चलिए फटाफट से इसका ट्राई ऑन देखते हैं। ट्राई ऑन देखने से पहले फ्रेंड्स इसका ब्लाउज मैं आपको दिखा देती हूँ। ये है इसका ब्लाउज, पूरा प्लेन ग्रीन कलर का आपको ब्लाउज मिलता है, जिसपे आपको इस तरह से जो है ये बॉर्डर वाली डिटेलिंग मिल जाती है। कॉटन सिल्क का फैब्रिक का ब्लाउज है। ब्लाउज भी काफ़ी अच्छी फैब्रिक का इन्होंने दिया हुआ है, फैब्रिक की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है।
और इस साड़ी का भी ट्राई ऑन आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, बहुत ही ब्यूटीफुल साड़ी लग रही है पहनने पे। आप आराम से किसी भी फेस्टिवल में, पूजा में इसे कैरी कर सकते हैं। छठ है, दिवाली है, बहुत सारे फेस्टिवल हैं, उसमें आप इसे कैरी कर सकते हैं।
वेडिंग फ़ंक्शंस में बहुत सारे फ़ंक्शन होते हैं, डे टाइम में एकदम आराम से इसे कैरी कर सकते हैं, बहुत ही प्रिटी लगेगी और बहुत ही लाइट वेटेड है, इजी टू वियर है, कंफर्टेबल है एकदम। इसका लुक, इसका बॉर्डर सब कुछ बहुत ही अच्छा है, फैब्रिक भी बहुत ही अच्छा है, साड़ी की लेंथ काफ़ी अच्छी रखी है। साड़ी की जो चौड़ान है फाइव फीट सिक्स इंच वाले थोड़ी सी हील के साथ एकदम आराम से कैरी कर सकते हैं। तो साड़ी की लेंथ और साड़ी की चौड़ान बहुत ही अच्छी रखी है इन्होंने। पहनने के बाद इसका लुक बहुत ही प्यारा लुक निकल के आ रहा था। मेरी तरफ से ये साड़ी भी हाईली रिकमेंडेड, अगर आपको पसंद आती है तो आप अपने पैसे इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं।
अब नेक्स्ट पार्सल को ओपन करके देख लेते हैं। तो फटाफट से चलिए इसे ओपन करते हैं और देखते हैं इसमें से क्या निकलता है। और सभी की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, तो लिंक पे जाके ज़रूर चेकआउट करिएगा। आपको सभी साड़ियों में ना कुछ ना कुछ कलर ऑप्शन भी मिल जाएंगे। जो सबसे फर्स्ट साड़ी बस मैंने जो दिखाई है येलो कलर की, उसमें कोई और कलर ऑप्शन नहीं है। बाकी सभी साड़ियों में आपको कलर ऑप्शन भी मिल जाएगा। और ये भी वही साड़ी मुझे रिसीव हुई है जो मैंने ऑर्डर किया था। ये रेड कलर की मैंने साड़ी ऑर्डर की है, काफ़ी ट्रेंडिंग है, काफ़ी डिमांडिंग साड़ी है, इस समय काफ़ी ट्रेंड में है ये। और इस तरह के लहरिया पैटर्न हमेशा ही ट्रेंड में रहते हैं, तो उसी को ध्यान में रखते हुए मैंने फेस्टिवल्स के लिए और वेडिंग सीजन में भी इन सारी साड़ियों को आप कैरी कर सकते हैं। काफ़ी लाइट वेटेड साड़ी है और फर्स्ट लुक आप इसका देख सकते हैं, इस तरह से है। चलिए फ्रेंड्स, इसका आंचल मैं आपको दिखाती हूँ। शुरू करेंगे हम इसके आंचल पोर्शन से। और ये है इसका आंचल। आप देखिए फ्रेंड्स, कितना प्यारा काम लग रहा है। और इसमें भी जो इन्होंने लेस लगाई है, इस पे सीक्वेंस का, जरी वर्क का और गोटा पट्टी का वर्क मिल जाता है। मैं आपको एकदम पास से दिखाती हूँ इसका वर्क। इस तरह से इस पे वर्क किया गया है, बहुत ही प्रिटी वर्क किया गया है। इसका जो बॉर्डर है और इसका जो फैब्रिक है जॉर्जेट का फैब्रिक है, फैब्रिक की क्वालिटी अच्छी है। इसमें भी आपको जिगजैग पैटर्न में ना लहरिया का पैटर्न मिलता है। आप देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से इस पर पैटर्न बना हुआ है। हाँ, बहुत ही खूबसूरत साड़ी है। इसमें आपको ग्रीन है, ब्लू है, रानी कलर का ऑप्शन है। आप चाहें तो दूसरा कलर ऑप्शन भी ले सकते हैं। पूरी साड़ी में आपको यही पैटर्न मिलने वाला है और नीचे के साइड में आपको पूरी साड़ी में ये लेस वाली डिटेलिंग मिल जाती है। और साड़ी का फैब्रिक की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, पैटर्न बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। इसका रेड कलर बहुत बहुत ही प्रिटी लग रहा है। आप किसी भी फेस्टिवल में, किसी भी ओकेजन में आप इसे पहन सकते हैं। अगर आप डेली वियर घर में साड़ियाँ पहनती हैं डेली, तो उसमें भी आप इस तरह की हल्की फुल्की साड़ियाँ एकदम आराम से पहन सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है, फटाफट से बंध जाती है, ना ही इसमें सिलवटें पड़ती हैं और बहुत ही लाइट वेटेड भी होती हैं। तो पूरा बॉर्डर आप देखिए फ्रेंड्स, यहाँ तक आपको बॉर्डर मिलता है, सिर्फ इतना दूर कपड़ा आपको प्लेन मिलता है, ये आराम से अंदर की तरफ टकिन हो जाएगा। और ये है इसके ब्लाउज का कपड़ा, कॉटन सिल्क का फैब्रिक है। ब्लाउज में सिर्फ आपको इस तरह से बॉर्डर वाली डिटेलिंग मिल जाती है, इस तरह से इन्होंने बॉर्डर लगाया हुआ है, प्लेन रेड कलर का आपको ब्लाउज मिल जाए। चलिए फ्रेंड्स, फटाफट से इसे ट्राई करते हैं और देखते हैं इसका लुक कैसा आ रहा है।
और फ्रेंड्स, ये है इस साड़ी का फाइनल लुक। बहुत ही प्रिटी लग रही है, बहुत ही खूबसूरत साड़ी है। अगर आप न्यूली मैरिड हैं या आपकी शादी होने वाली है तो इस साड़ी को आप अपने कलेक्शन में रख सकते हैं।
दिन भर आराम से आप कैरी कर सकते हैं, लुक बहुत ही प्यारा आएगा, बहुत ही लाइट वेटेड है और कंफर्टेबल है। मतलब बिगनर्स के लिए तो बहुत ही अच्छी साड़ी होती है कि एकदम लाइट वेटेड होती है, कंफर्टेबल होती है, ईजी टू कैरी होती है। आराम से आप इसे दिन भर कैरी कर सकते हैं। बहुत ही प्यारी लगने वाली, किसी भी फेस्टिवल में, पूजा में आप इसे पहन सकते हैं। वेडिंग फंक्शन में बहुत सारे छोटे मोटे फंक्शन होते रहते हैं, उसमें भी आप इसे कैरी कर सकते हैं। साड़ी की लेंथ इन्होंने अच्छी रखी है। साड़ी की जो चौड़ान है फाइव फीट सिक्स इंच तक एकदम आराम से कैरी कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। साड़ी की लेंथ, साड़ी की चौड़ान इन्होंने अच्छी रखी है। बॉर्डर की डिटेलिंग आप देख सकते हैं, पूरा पीछे तक आपको ये बॉर्डर मिलने वाला है। तो मेरी तरफ से ये साड़ी भी हाईली रिकमेंडेड है। अभी तक मैंने जितनी भी साड़ियाँ शेयर की सभी बहुत ही अच्छी हैं। अगर आपको पसंद आती हैं तो आप ज़रूर इसमें अपने पैसे इन्वेस्ट करिए, आपको बिल्कुल भी रिग्रेट नहीं होगा कि मेरे पैसे वेस्ट हो गए हैं।
नेक्स्ट पार्सल को भी ओपन करके देख लेते हैं और फटाफट से मैं इसे ओपन करती, काफ़ी हल्की लग रही है, बस जो ऑर्डर किया है वही आया हो। और फर्स्ट लुक मैंने देख लिया है, जो मैंने ऑर्डर किया था वही आया है। ये भी इंस्टाग्राम पे काफ़ी ट्रेंडिंग साड़ी है इस समय, बहुत ही प्रिटी साड़ी है। इसका कलर आप देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही प्यारा सा कलर है। सबसे पहले मैं इसकी पन्नी निकालती हूँ, बहुत ही आवाज़ कर रहा है। और ये आपको बहुत ही प्रिटी मरून कलर की साड़ी मिलने वाली, जो कि फेस्टिवल में बहुत ही प्यारी लगने वाली है, बहुत ही खूबसूरत लगने वाली है। चलिए फटाफट से इसे ओपन करते हैं और मैं आपको सबसे पहले इसका आंचल ही दिखाऊंगी। इसका आंचल पोर्शन बहुत ही प्यारी ऑर्गेंजा सिल्क की फैब्रिक है, पूरा विविंग का काम है इससे ऑर्गेंजा सिल्क में। किनारे किनारे आपको पूरा गोटा पट्टी की डिटेलिंग वाली लेस की डिटेलिंग मिल जाती है। और आंचल में आप देख सकते हैं आपको पूरा फुल विविंग का काम है, स्ट्राइप स्ट्राइप डिटेलिंग के बीच में आपको बूटियाँ मिल जाती हैं मल्टी कलर में। बहुत ही प्यारा आंचल बनाया गया, बहुत ही प्यारी बूटियां हैं। और नीचे के साइड में आप देखिए फ्रेंड्स कितना खूबसूरत बॉर्डर है, पूरा मीनाकारी जैसा काम वाला बॉर्डर है। इस तरह से इसमें इन्होंने बॉर्डर बनाया, बॉर्डर बहुत ही प्यारा लग रहा है, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। मैं आपको इसका बैक साइड भी दिखा देती हूँ। इस तरह से पूरा इस पर विविंग का काम किया गया है, इस तरह से है। और फैब्रिक की बात करें तो ऑर्गेंजा सिल्क का फैब्रिक है, फैब्रिक की क्वालिटी अच्छी रखी इन्होंने, बहुत ही अच्छी क्वालिटी का फैब्रिक है, एकदम फूला फूला नहीं लगने वाला, एकदम सॉफ्ट वाली ऑर्गेंजा साड़ी। एक ऑर्गेंजा साड़ी आती है ना थोड़ी सी ज़्यादा फूलती है, लेकिन ये काफ़ी सॉफ्ट ऑर्गेंजा साड़ी आपको मिलने वाली है। इस तरह से पूरा इस पर इस तरह से फ्लावर वाली डिटेलिंग बनी हुई है और इस तरह से बॉर्डर की डिटेलिंग आपको मिल जाती है। इसमें भी आपको पाँच से छः कलर ऑप्शन मिल जाते हैं, आप चाहें तो दूसरा कलर ऑप्शन भी पिक कर सकते हैं। लुक इस साड़ी का मुझे लगता है पहनने के बाद बहुत ही खूबसूरत आने वाला है। किसी भी फेस्टिवल में, किसी भी पूजा में आप कैरी कर सकते हैं। वेडिंग फंक्शंस में बहुत सारे दिन भर फंक्शन होते हैं, उसमें भी आप इसे कैरी कर सकते हैं। किसी भी छोटी मोटी पार्टी में भी आप इसे कैरी कर सकते हैं। बहुत ही पूरा लास्ट एंड तक आपको पूरा फुल विविंग का काम मिलने वाला। और ये है इसका ब्लाउज। ब्लाउज इन्होंने कंट्रास्ट में दिया है, मरून के साथ आपको इस तरह से पिंक कलर का ब्लाउज मिल जाता है, जो कि बहुत ही प्यारा कलर कॉम्बिनेशन आने वाला, बिल्कुल अलग सा कॉम्बिनेशन निकल के आने वाला है, जो कि बहुत ही प्यारा लगेगा। पूरे ब्लाउज में आपको इस तरह से विविंग का पैटर्न का डिटेलिंग मिल जाती है और नीचे के साइड में आपको इस तरह से बॉर्डर वाली डिटेलिंग मिल जाती है ब्लाउज में। तो इस तरह से ये पूरी साड़ी साड़ी की लेंथ इन्होंने अच्छी रखी है। चलिए फटाफट से इसका भी ट्राई ऑन करते हैं और देखते हैं कि कितने हाइट तक के लोगों को आने वाली और पहनने के बाद इसका लुक कैसा आ रहा है। ये तो पहनने के बाद ही पता चलेगा। बस मैं इमेजिन कर रही थी कि हाँ इसका लुक बहुत ही प्रिटी आने वाला है। चलिए फटाफट से इसका ट्राई ऑन करके देख लेते हैं।
और इस साड़ी का भी लुक आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कि पहनने के बाद इसका लुक कैसा आने वाला है। बहुत ही लाइट वेटेड है ऑर्गेंजा सिल्क का फैब्रिक है, बहुत ही ग्रेसफुल सा लुक आ रहा था। मैंने इसके साथ मरून कलर का ही ब्लाउज़ पेयर किया है, लेकिन इसके साथ इन्होंने एकदम पिंक कलर का ब्लाउज़ दिया है थोड़ा सा कंट्रास्ट लुक के लिए, तो उसका भी लुक बहुत ही प्रिटी आएगा जब इसका ब्लाउज़ बन जाएगा। बहुत ही प्यारी साड़ी है, साड़ी की लेंथ इन्होंने काफ़ी अच्छी रखी है, बहुत सारे प्लीट्स पड़ रहे थे आगे। साड़ी की जो चौड़ान है फाइव फीट सिक्स इंच वाले विथ हील आराम से कैरी कर सकते हैं थोड़ी सी हील के साथ। बहुत ही प्रिटी साड़ी है, बहुत ही लाइट वेटेड है, किसी भी पार्टी फंक्शन में आप इसे कैरी कर सकते हैं, फेस्टिवल में आप इसे कैरी कर सकते हैं। बहुत ही प्यारी साड़ी लगने वाली है और ये बॉर्डर की डिटेलिंग पूरा पीछे तक आने वाली है, कहीं से भी कुछ भी प्लेन नहीं नज़र आने वाला है। बहुत ही प्रिटी साड़ी है ये भी, अगर आपको पसंद आती है तो आप इसमें भी पैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं। इसमें भी आपको बहुत सारे कलर ऑप्शन मिल जाएंगे, तो एक बार लिंक पे जाके आप ज़रूर चेकआउट करिएगा। अगर आप चाहें तो दूसरा कलर ऑप्शन भी पिक कर सकते हैं। बहुत ही प्यारी साड़ी है, ये भी मेरी तरफ से रिकमेंडेड है।
दोस्तों यही तो मेरा आज का मीशो साड़ी हॉल की video, latest collection of Meesho साड़ियाँ। आई होप आपको ज़रूर पसंद आएंगी। अगर वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं मिलती हूँ आपसे एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक खुश रहिए, मस्त रहिए। Bye bye, take care.